हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो चलिए आज बनाते हैं घर पे ही बिल्कुल मार्केट जैसी कुलफी वो भी बिल्कुल असान तरीके से जट पड़ से बनके तयार हो जाएगी तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लिए हैं साथी पिस्ता ले लिए हैं तो ड्राइफ रूट्स आप अपने हिसाब से कोई भी ले सकते हैं और कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अब यहां पे मैंने चीनी डाल दिये हैं मीठे के अपने और इसको हमने पीस लेना है तो यह पाउडर बनके तयार हो गया है इसमें कि आप चौहें तो ड्री चमच मिलक पाउडर के बी मिला सकते हैं और आप इसे न स्टोर करके भी रख सकते हैं मिल्क पाउडर मिला के इसеци को स्टोर करके रख धीजे और जब भी आपको कई educational कामन करें आप फटाफट से बना सकते हैं तो यहां पे हमारा यह पाउडर निय तो यहां पर अच्छे से फेटने के बाद इसमें हम यह पाउडर एड़ कर देंगी बहुत ही असान तरीके से बिल्कुल मार्केट वाली कुल्फी बनके हमारी तयार होती है वो भी मिंट्टू में बनके तयार हो जाती है बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है इसमें बहुत ह असान है इसे आव एक बार जरूर से बना के ट्राइ कीज़ेगा सभी को यह बहुत पसंद आएगी तो यहां पर देखे मैंने एक बार थोड़ा सा मिक्स किया उसके बाद बागी का पाउडर भी इसमें एड़ कर दिया है अच्छे से इसको मिला लेना है अभी हम क्या करते ह एक बार बस मिक्सी में गुमा लेना है इससे क्या होगा एकदम स्मूध हो जाएगा यह पैटा एकदम स्मूध हो जाएगा बहुत ही बढ़ी असी कुलफी जमकी त्यार होगी तो देखे मैंने इसको एक बार मिक्सी में चला लिया है और मैं दिखाते हूँ कितना स्मूध स मटकी हो कोई बरतन आपके पास हो तो आप इसमें हैं शूटी-छोटी सी यह मत्किया ले ले लिया हैं और मैं इसमें डाल देने हूं उसको आप चाहे तो इसको एक साथ किसी बड़े बरतन में भी डाल समय है और यहां पहर तोपर से थोड़ा तो यह देखे यहां पर यह रेडी हो गया है अभी हम क्या करते हैं फॉइल पेपर ले ले लेंगे और अच्छे से इसको कवर कर देंगे इस तरीके से कवर करके रखेंगे ना तो इसके अंदर आइस नहीं जमेंगी बहुत ही बढ़ी अकुलफी बनके त्यार होगी तो अच् है तो आप कोई भी फ्लास्टिक से इसको कवर कर सकते हैं तो देखे इस तरीके से मैंने यह रेडी कर लिया है अब ऐसे ही हम सारे बना के तयार करते है को ठीक प्रेजर ही तो यहां रही है बहुत ही टेस्टी सी कुलफी बनके तयार हो गई है एक बार में खोल सोफे petites walk तो यह देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी सी कुलफी बनके तयार हो गई है वो भी बिना किसी जहनजट के और इसको ना आप 5-7 मिनट में बना के तयार कर सकते हैं बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है बनाने में और खाने में तो यह बहुत टेस्टी लगती है एक दम क्रीम इसे बनाया ना तो बार बार आप इसे बना के खाएंगे और इसको आप स्टोर करके भी रख सकते हैं इसका पाउडर बना के फ्रिज में आप रख दीजे और जब भी आपको खाने का मन करें जटपट से इसे आप बना के खा सकते हैं तो आप इसे जरूर से ट्राइक तो चलिए फिर मलते हैं किसी और recipe के साथ तब तक के लिए बाई और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवार